हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं विवेक कुमार। आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है आपके और हमारे चैनल Crime ki kahani के नए एपिसोड में। सबसे पहले आपके प्यार के लिए शुक्रिया कि आप मेरे वीडियो को पसंद करते हैं, लेकिन अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। आज Crime ki kahani में देश के सबसे पढ़े लिखे राज्य केरल के अंधविश्वास की दहला देने वाली कहानी, जहां एक पढ़ा लिखा परिवार अमीर बनना चाहता था। इसी के चलते एक पति पत्नी ने तीसरे शख्स के साथ मिलकर 3 माह के अंदर दो महिलाओं को अपने घर बुलाया और फिर उनके साथ ऐसा खौफनाक काम किया जिसे सुनकर किसी भी इंसान का दिल दहल जाए। खूबसूरत केरल का एक घर सबसे ताज़ा और सबसे नया हॉरर हाउस बन चुका है। वो हॉरर हाउस जिसकी चारदीवारी के अंदर कल तक एक नहीं दो दो महिलाओं की लाशें दफन थीं। इन महिलाओं को मौत भी कोई मामूली नहीं मिली, बल्कि उनका कत्ल किया गया और वो भी बेहद भयानक तरीके से उनके निजी अंगों पर तेज धार हथियारों से वार किए गए। उनका गला काट दिया गया और फिर उनकी लाशों के टुकड़े-टुकड़े कर दिए गए। ये सारी बातें सुनने से ही मन कांप उठता है, जिसमें सिहरन पैदा हो जाती है। लेकिन साक्षरता के मामले में पूरे हिंदुस्तान में नंबर 1 और गॉड्स ओन कंट्री कहे जाने वाले केरल की फिलहाल यही हकीकत है। लेकिन आखिर किसका है ये हॉरर हाउस? क्यों किया गया एक एक कर दो महिलाओं का कत्ल? मरने वाली महिलाओं से कातिलों की ऐसी क्या दुश्मनी थी? तो जवाब में जो कहानी सामने आई है उस पर एतबार करना भी मुश्किल है। 26 सितंबर 2022 इसी दिन से कहानी की शुरुआत होती है, जब कोच्चि पुलिस को एक महिला की गुमशुदगी की शिकायत मिलती है। शिकायत करने वाली भी एक महिला थी जो पुलिस को बताती है कि उसकी बहन पद्मा पिछले कई दिनों से लापता है। पद्मा की उम्र यही कोई 50 साल की थी और वो पिछले कुछ महीनों से कोच्चि में रह रही थी। इससे पहले वो तमिलनाडु में रहती थी। पुलिस पद्मा की तलाश के लिए उसके मोबाइल फोन की कॉल डिटेल्स निकलवाती और छानबीन शुरू कर देती है।
पुलिस को पद्मा की कॉल डिटेल में एक संदिग्ध नंबर नजर आता है, जो मोहम्मद शफी उर्फ राशिद नाम के एक शख्स का है, जिसके साथ गुमशुदगी से पहले पद्मा की कई बार बातचीत हुई थी। अब पुलिस ने शफी के बारे में छानबीन शुरू करती है। पुलिस को पता चलता है कि शफी की एक और महिला के साथ भी लगातार बातचीत हो रही थी और इत्तेफाक से ये महिला भी अब गायब है। उनचास साल की इस महिला का नाम रोजलीन था। रोजलीन 8 जून से ही लापता हो चुकी थी। एर्नाकुलम की रहने वाली रोजलीन की बेटी मंजू उत्तर प्रदेश में टीचर हैं। अपनी मां की गुमशुदगी के बाद उसने 17 अगस्त को केरल के कैल्डी थाने में इसकी रिपोर्ट भी लिखवाई थी, लेकिन कोई सुराग नहीं मिल सका था। दोनों महिलाओं की गुमशुदगी के साथ साथ दोनों में एक और बात कॉमन थी और वो थी कि ये दोनों ही महिलाएं लॉटरी टिकट वेंडर थीं। अब पुलिस बिना देर किए शफी को उठा लेती है और सख्ती से पूछताछ करती है। फिर तो शफी पुलिस को जो कहानी सुनाता है उस पर कुछ देर के लिए पुलिस को भी यकीन करना मुश्किल हो जाता है। शफी का कहना था कि अब ये दोनों ही महिलाएं इस दुनिया में नहीं हैं। दोनों को कत्ल के बाद पत्थानमथिट्टा इलाके के एक मकान में दफनाया जा चुका है। लेकिन सवाल वही था कि आखिर क्यों? शफी की इन दोनों महिलाओं से ऐसी क्या दुश्मनी थी? तो जवाब अमीरी गरीबी, सेक्स रैकेट, ब्लू फिल्म, तंत्र मंत्र, काला जादू और नरबली की शक्ल में सामने आता है। साथ ही सामने आते हैं दो और किरदारों के नाम जो शफी के साथ इस भयानक दोहरे कत्ल में शामिल थे और ये सारा कांड जिनके घर पर अंजाम दिया गया था। कोच्चि के पत्थानमथिट्टा के रहने वाले भगवल सिंह और लैला सिंह रिश्ते में पति पत्नी थे और हीलिंग यानी वैकल्पिक इलाज का काम करते थे। अब पुलिस शफी की निशानदेही पर भगवल सिंह के मकान में पहुंचती है, जहां से दोनों पति पत्नी को न सिर्फ गिरफ्तार कर लिया जाता है बल्कि पूरे घर की तलाशी ली जाती है। इस तलाशी में खून के छींटे, तंत्र मंत्र से जुड़ी चौंकाने वाली चीजों के साथ साथ घर की चारदीवारी के अंदर से ही जमीन में दफन दोनों महिलाओं की टुकड़ों में बटी लाशें भी बरामद हो जाती हैं। अब बात इस वारदात की साजिश और उसके पीछे की वजह की, तो पुलिस की माने तो पत्थानमथिट्टा के रहने वाले भगवल सिंह और लैला सिंह का कामकाज इन दिनों अच्छा नहीं चल रहा था।
वो घर में एक हीलिंग और मसाज सेंटर चलाते थे और इत्तेफाक से इसी तन्हाली की हालत में उनकी मुलाकात मोहम्मद शफी उर्फ राशिद से हुई। असल में राशिद ने फेसबुक पर श्रीदेवी के नाम से एक फेक प्रोफाइल बना रखा था, जिससे उसने इस जोड़े से संपर्क किया और उन्हें किसी और आदमी के हवाले से आर्थिक समृद्धि के लिए दो महिलाओं की बलि देने का आइडिया दिया। जब भगवल और लैला इस प्लान को अंजाम देने के लिए तैयार हो गए, तब शफी खुद सीन में आया और एक एक कर दोनों महिलाओं को अगवा कर भगवल सिंह के घर तक लेकर आया। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे विनम्र निवेदन है कि कहानी में आगे बढ़ने से पहले कृपया Crime ki kahani चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हमें आपके सहयोग की बहुत जरूरत है। केस से जुड़ी एक सीसीटीवी फुटेज सामने आई। ये सीसीटीवी फुटेज ठीक उसी रोज की है जिस रोज पद्मा को शफी ने धोखे से अगवा किया था। इन तस्वीरों में पद्मा शफी के बुलावे पर भगवल सिंह के घर के लिए जाती हुई दिखाई दे रही है। रोजलीन को भी शफी ने इसी तरह धोखे से अगवा किया था। पुलिस को एक सीसीटीवी फुटेज में एक स्कॉर्पियो कार भी नजर आई थी, जिसमें 26 सितंबर को पद्मा को अगवा किया गया था। इस सीसीटीवी फुटेज के बाद पुलिस की जांच और आगे बढ़ी। शफी के साथ मिलकर भगवल सिंह और लैला दोनों पहले ही महिलाओं की जान लेने के लिए तैयार बैठे थे। इसके लिए दंपति ने अपने घर की चारदीवारी के अंदर गड्ढा भी खोद रखा था ताकि नरबली के बाद उनकी लाशों को फौरन निपटाया जा सके। शफी ने रोजलीन को एक ब्लू फिल्म में एक्टिंग करने का ऑफर दिया था और कहा था कि इस फिल्म में काम करने के बदले में उसे 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। रोजलीन खुद भी आर्थिक तंगी से जूझ रही थी। ऐसे में 10 लाख की बात सुनते ही वो शफी के झांसे में आ गई और उसके साथ पत्थानमथिट्टा में भगवल सिंह के घर तक जाने को फौरन तैयार हो गई। भगवल सिंह के घर आने के बाद कातिलों ने धोखे से रोजलीन को एक बेड पर लिटाकर उसके हाथ पांव बांध दिए और कहा कि ये ब्लू फिल्म में एक्टिंग का ही एक हिस्सा है। और इसके बाद खुद भगवल सिंह की बीवी लैला ने अचानक ही उसके निजी अंगों पर धारदार हथियार से वार कर दिया। रोजलीन दर्द से तड़पने लगी और उसकी जान लेने की रही सही कसर लैला के पति भगवल सिंह ने पूरी कर दी। उसने एक बड़े से चाकू से पहले रोजलीन का गला काटा और जब उसकी जान चली गई तो तंत्र मंत्र के लिए उसके स्तन काट कर अलग से रख लिए।
इसके बाद लाश के टुकड़े कर उसे पहले से बने गड्ढे में डाल दिया। इसके बाद कई महीनों का वक्त गुजर गया, लेकिन भगवल और लैला सिंह की जिंदगी में कोई खास बरकत नहीं हुई। कहने का मतलब ये है कि एक महिला की बलि देने के बावजूद उनकी आर्थिक हालत ठीक नहीं हुई। इस पर भगवल सिंह ने एक बार फिर शफी से बात की और इस बार शफी ने दूसरी महिला की बलि देने की बात कही और बताया कि जब तक कम से कम दो महिलाओं की बलि नहीं दी जाए, काम पूरा नहीं हो सकता। भगवल और उसकी पत्नी अब भी तैयार थी। कई महीने गुजरने के बाद शफी सितंबर के महीने में फिर से एक महिला पद्मा को झांसे में लेने में कामयाब हो गया। इस बार उसने पद्मा को जिस्मफरोशी का झांसा दिया और कहा कि अगर वो इसके लिए तैयार हो जाए तो उसे पंद्रह हजार रुपए मिलेंगे। पद्मा राजी हो गई और शफी के साथ भगवल सिंह के घर पत्थानमथिट्टा के लिए रवाना हो गई। लेकिन उनके घर पहुंचने के बाद पद्मा को कुछ और ही नजर आया और उसकी शफी के साथ पंद्रह हजार रुपए के लिए कहा सुनी शुरू हो गई। इसके बाद तीनों कातिलों ने मिलकर पहले तो एक प्लास्टिक की रस्सी से पद्मा का गला घोंट दिया और जब वो बेहोश हो गई तो उसे एक दूसरे कमरे में शिफ्ट कर दिया। इसके बाद पहले शफी ने पद्मा के निजी अंगों पर तेजधार हथियार से वार किया और फिर उसका गला काटकर उसकी जान ले ली। हद तो ये रही कि इसके बाद तीनों ने पद्मा की लाश के छप्पन टुकड़े किए और इन टुकड़ों को घर के बगल में बने गड्ढों में डालकर दफना दिया। शफी और सिंह दंपति की निशानदेही पर जब कोच्चि पुलिस ने उनके पत्थानमथिट्टा वाले घर के आंगन की खुदाई की तो टुकड़ों में बरामद होती इंसानी जिस्म के हिस्सों ने हर किसी को हैरान कर दिया। यहाँ कब्र से कुछ फूल और तंत्र मंत्र की चीजें भी बरामद हुई। घर में चारों तरफ दीवार पर खून के छींटे भी मौजूद थे। अब इस भयानक दोहरे कत्ल के सारे आरोपी गिरफ्तार हो चुके थे। टुकड़ों में बंटी लाशें भी बरामद हो चुकी थीं। लेकिन पूछताछ में इसके बाद एक और ऐसी बात पता चली जिसने अब तक सामने आई सारी बातों को पीछे छोड़ दिया और ये बात थी मानव मांस खाने की। जी हाँ, पुलिस सूत्रों की माने पूछताछ में सिंह दंपति के साथ साथ शफी ने भी एक महिला का कत्ल करने के बाद उनका मांस पकाकर खाने की बात कही है। कोच्चि के पुलिस कमिश्नर नागराजू ने कहा है कि आरोपियों ने अपने कबूलनामे में रोजलीन की लाश के कुछ टुकड़े पकाकर खाने की बात कही है। ये माना जा रहा है कि ये मांस उन्होंने तांत्रिक क्रियाओं के मद्देनजर खाया, ताकि ऐसा करने के बाद उन्हें धन दौलत की कोई कमी न रहे। अब इस वारदात के सामने आने के बाद आसपास के लोग भी हैरान हैं।
खासकर वो लोग जो सिंह दंपति को एक हीलर यानी वैकल्पिक इलाज करने वाले एक्सपर्ट्स के तौर पर सालों से जानते हैं। भगवल सिंह के बारे में कहा जाता है कि वो सीपीआई एम से जुड़ा था, लेकिन एक राजनीतिक पार्टी से जुड़े होने और समाज सेवा का दावा करने के बावजूद उसके इरादे इतने शैतानी थे, ये अब लोगों को पता चला है। बहरहाल अब पुलिस ने इस मामले को तो सुलझा लिया है। कातिलों को गिरफ्तार करने के साथ साथ दो महिलाओं की रहस्यमयी गुमशुदगी का सच भी सामने आ गया है। लेकिन इस वारदात पर अब भी लोगों के लिए यकीन कर पाना मुश्किल हो रहा है। कहानी को लास्ट तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल Crime ki kahani को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।